ही एम्बुलेंस तैनात थी और उन एम्बुलेंस के जरिए अब इन मजदूरों को चिन्याली सॉल्ट पहुंचाया जाएगा। जैसे ही मजदूर बाहर आ रहे हैं उनको एम्बुलेंस से बैठाया जा रहा है, जो फौरन प्राइमरी मेडिकल हेल्प होती है।
उनका हिसाब से वो SDR के हिसाब से कैसा वो लेके आ रहा है, सब लोग कोई तकलीफ नहीं।
चंद्रन जी, एक बार आपकी टीम का नाम बता दीजिए।
मेरा टीम, मेरा धरनी जियोटेक।
अच्छा, ये बताइए, काम क्या करते हैं?
जो हम लोग जो इतना दिन से खाना जा रहा ना, वो उसी के लिए हम लोग वो होल करने के लिए आए। जी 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 देख के आया, बिल्कुल बिल्कुल सही है, 100% सही।
मजदूर को आपने देखा पहला कैसी थी?
ओके ओके, हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जी बिल्कुल बिल्कुल जी,
फिट है, हंस रहे थे, आप भी हंस लीजिए आप। और चंद्रन जी, यानी कि जो बाहर आए हैं वो बिल्कुल फिट हैं,
बिल्कुल फिट है, बिल्कुल फिट है, 100% फिट है।
है ना? खुश नजर आ रहे थे
नहीं ये पता नहीं जी वो बाहर लोग का। मैं मेरा चंद्रन, धरनी जियोटेक, जियोटेक जी
चंद्रन, नाम है, नहीं कंपनी का नाम,
हाँ कंपनी का नाम, कंपनी का मेरा नाम चंद्रन।
चंद्रन जी।
एक लोग आया जी।
कहाँ से हैं
जी? उन लोग अभी एम्बुलेंस में चढ़ाया, हम लोग देख के आ गया।
एम्बुलेंस में चढ़ा दिया एम्बुलेंस में भी चढ़ा दिया है ना एम्बुलेंस में चढ़ा दिया।
ये पता नहीं है जी हम जी, हाँ जी जी जी।
क्या था, कितने साल का है वो लड़का और क्या नाम है उसका जिसको चढ़ाया है?
जी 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 हम पास में जाने, प्लीज पास में जाने के नहीं देता है, हम लोग 50 फीट दूर में देखा
तो सर आपने जब देखा तो वो क्या, वो कैसा था?
जी, बिल्कुल बिल्कुल अच्छा कंडीशन में, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा कंडीशन में ना? और एज क्या होगी लगभग?
जो मेरा वैसे 25-27 होगा बस बस यंग जी हाँ।
यंग कोई निकाला, यंग व्यक्ति निकला है
अभी इसका बाद लाइन से आएगा ना जी, हाँ जी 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 ये पता नहीं है जी।
एक एम्बुलेंस में एक आया। कहाँ का है और एम्बुलेंस में बिठा दिया है sir.
Ji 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 ji, thank you thank you thank you.
Okay, thank you Chandran, आप जल्दी जाइए, एक व्यक्ति को बाहर निकाला है अभी मैंने बाइक।
तो सुना आपने एक मौके पर जो रेस्क्यू ऑपरेशन में अधिकारी लगे हुए थे, जो टीम लगी हुई थी, उसी के एक अधिकारी को आपने सुना यह आधिकारिक बयान देते हुए कि एक मजदूर को बाहर निकाल लिया गया है, एम्बुलेंस में बैठा दिया गया है, उन्होंने खुद देखा है, उनकी हालत सही है, ये जानकारी भी अधिकारी ने दी मौके पर। और अब 3 मजदूरों को बाहर निकाल लिया गया है, ये जानकारी मिल रही है। एम्बुलेंस से बैठाया गया है, इन्हीं एम्बुलेंस के जरिए उन्हें चिन्याली सौड़ ले जाया जाएगा अस्पताल में। और चिन्याली सौड़ पहुंचने में करीब 2 से 2.5 घंटे का वक्त यहां से लग सकता है और 24 घंटे उन्हें क्लोज ऑब्जर्वेशन में रखा जाएगा और 24 घंटे के बाद ये तय होगा उनकी हालत को देखते हुए कि कब उनके अपने अपने स्टेट्स में उन्हें ट्रांसफर किया जा सकेगा। हालांकि जिन जिन राज्यों के ये श्रमिक हैं वो उनकी तरफ से ये कोशिशें हैं कि 24 घंटे बाद ही वो उन्हें एयरलिफ्ट करवा ले उनके घर तक, उनके राज्यों में, ये कहा गया है।
हर राज्य सरकार की ओर से। पश्चिम बंगाल के मजदूर भी इनमें हैं, उड़ीसा के भी हैं, आसाम के भी हैं। और ऐसे में जो अभी जो परिवार वाले हैं, जो परिजन हैं, लगातार प्रार्थनाएं कर रहे थे। आपने हमने दिवाली मनाई थी, लेकिन इन परिवारों के लिए वो त्योहार वो नहीं मना पाए क्योंकि उनके अपने यहाँ जिंदगी और मौत के बीच लगातार संघर्ष कर रहे थे। और ऐसे में अब जब सकुशल मजदूरों के बाहर निकलने का सिलसिला शुरू हो गया है, उम्मीद यही है कि 41 के 41 मजदूर यहाँ पर स्वस्थ सकुशल बाहर निकल आए और उसके बाद अपने परिवार वालों से मुलाकात कर ले, उनसे वो मिलजुल ले, उनके बीच पहुंच जाएं, ताकि परिवार के ऊपर जो ये दुख का संकट, जो दुख की घड़ी आई थी, ये संकट आया था, वो पूरी तरह से उससे वो खत्म हो जाए और वो अपने परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत कर सके। अब 3 मजदूरों को बाहर निकाल लिया गया है। एम्बुलेंस देखिए यहाँ पर रवाना होते हुए आप देख सकते हैं, वेल इक्विप्ड ये एम्बुलेंस यहाँ पर लगाई गई थी और एक एक करके मजदूरों को बाहर निकालने का ये सिलसिला शुरू हुआ है। करीब 2 से 3 मिनट का वक्त लग सकता है एक मजदूर को बाहर निकालने में, ये जानकारी पहले ही दे दी गई थी। और अब इन मजदूरों को आज 17वें दिन बाहर निकालने में कामयाबी मिली है। तो आखिरी की जो लड़ाई थी, जब ऑगर मशीन भी हार गई थी, तो उसके बाद रैट माइनर्स ने यहां पर इस संकट की घड़ी से निजात दिलाने में बड़ी भूमिका निभाई। और इसीलिए कहा गया जहां जहां तकनीक का इस्तेमाल होना था वहां वहां तकनीक का इस्तेमाल किया गया, जहां जहां जुगाड़ करना था वहां वहां जुगाड़ भी किया गया। मकसद एक ही था, नियत बस यही थी कि मजदूरों को सकुशल स्वस्थ बाहर निकाला जाए। और 17वां दिन जब मजदूरों को बाहर निकाला जा रहा है, 3 मजदूर, और ये पहली तस्वीर देखिए, इसी एम्बुलेंस में श्रमिक सवार हैं जिन्हें यहां से निकाला जा रहा है और सीधे अस्पताल अब पहुंचाया जा रहा है। 3 मजदूर बाहर निकल चुके हैं, अब 38 को बाहर निकालना जाना बाकी है। तो अपडेट ये मिल रही है कि 5, अब लगातार देखिए, चलिए नंबर्स में नहीं पढ़ते हैं, लगातार यहां पर अच्छी खबर है, राहत की खबर यह है कि एक के बाद एक श्रमिक को यहां से बाहर निकालने का काम जारी है। आप एम्बुलेंस को देख सकते हैं, जो एम्बुलेंस यहां पर आपको मूव करती नजर आ रही है वही एम्बुलेंस है जिसमें श्रमिक सवार है। News 18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ पर आप ये तस्वीर एक्सक्लूसिव देख रहे हैं। देखिए वहां से आगे बढ़ चुकी है।
सर जो अंदर निकालने का काम था उसमें हमारी भी एक टीम लगी हुई थी, तो सब लोग सभी लगे हुए थे, हम भी लगे हुए थे, बाकी लोग भी लगे हुए थे।
कितने लोग निकले हुए?
अभी 5 लोग निकल चुके हैं।
कैसे
पांच लोग बाहर आ गए हैं, पांच लोग बाहर आ गए हैं।
सब बढ़िया है, सब बढ़िया है।
कहाँ से आ रहे हैं? अरे 5 लोग आ गए
साथ।
हाँ, सब एकदम फिट, एकदम खा पी के फिट, एकदम मस्त हैं सब। अभी निकाला जा रहा है उनको। अभी 3-4 लोग निकल गए, 4-5 लोग। हाँ, एक एक करके निकाला जा रहा है उनको, एक एक करके बाहर आ रहे हैं सब। कोई
कितने आ चुके हैं?
मेरा नाम है फिरोज। फिरोज। हमारा सुरंग बनाने का, सुरंग बनाने उनको निकालने का, रास्ता बनाने का काम था हमारा। हाँ, हमें 26 घंटे लगे हैं पूरे।
कितने टाइम लगा आपको?
26 घंटे में
जी।
आपने क्या रेड माइनिंग की थी? हाथ से?
हाथ से, हाथ से, हाथ से।
हाँ, सब 12
लोग, 12 लोग।
अच्छा। और कितना अभी जो है इसमें से कितने लोग आ गए हैं?
7 लोग आ गए अंकल जी। अभी
कितनी देर तक आप लोग करते रहे काम?
हम तो कंटिन्यू करते रहे, दिन और रात करा हमने 26 घंटे तक।
अच्छा।
हाँ, सोने का कोई वो नहीं लिया हमने बिल्कुल भी।
जब तक जब तक हमने आराम नहीं लिया।
कंटिन्यू चलाया 26 घंटे काम।
क्या नाम क्या है आपका?
सौरभ।
कहाँ से आए हो?
दिल्ली से।
इनका नाम क्या है? 4 दिन पहले किया था, तभी हम लोग आ गए थे।
ये रेड माइनर्स हैं क्या सर? रेड माइनर्स हैं।
मतलब किसी भी वक्त यहां से पहली एम्बुलेंस का मूवमेंट शुरू हो सकता है। पूरा काफिला यहां से निकलने वाला है। पुलिस की जिस तरह ब्रीफिंग की गई थी आज सुबह 11 बजे कि यहां से लेकर चिन्यालीसौड़ तक किस तरह की सुरक्षा के इंतजाम रहेंगे।